तो गाइजर आज का मौसम सच में बहुत ही बढ़िया है और अगर सुबह सुबह वर्कआउट कर लो फिर तो मजे ही आ जाता है। लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा है आखिर ये हमारे घर में से ठोकने की आवाज कहाँ से आ रही है यार। गाइस चेक करना पड़ेगा। अरे सिंचन के बच्चे तू ये क्या कर रहा है? अरे फिंगिन भैया आपको दिखाई नहीं दे रहा है मैं क्या कर रहा हूँ यार। अबे ये क्या कर रहा है भाई, हथौड़ी से अपनी कार को क्यों ठोक रहा है? अरे आप तो मुझे नई रिमोट कंट्रोल कार नहीं दिलाओगे, इसलिए मेरी पुरानी रिमोट कंट्रोल कार को ही सही कर रहा हूँ यार मैं। अबे भाई इसको कब तक सही करेगा, मैं दिला दूंगा तुझे, थोड़ा सब्र कर। मेरी जैसी सैलरी आती है उसके बाद मैं तुझे रिमोट कंट्रोल कार दिला दूंगा, वो भी एकदम ब्रांड न्यू। अरे आप रहने दो यार। गाइस ये अजीब सी स्मेल कहाँ से आ रही है यार, बहुत ही गंदी स्मेल आ रही है। अबे ये क्या है, चौप के बच्चे तूने ये क्या किया? जल्दी से देख यार सिंचन इसने क्या किया। अरे मैं नहीं आ रहा हूँ यार। अबे भाई साहब कल तूने रात को मुझे गलत चीज खिला दी थी, इसलिए मुझे पोटी आ गई इतनी सारी। अरे फिंगिन भैया इसने तो पूरा घर गंदा कर दिया यार। अबे हाँ सिंचन वही तो कह रहा हूँ, ये चोप का बच्चा पूरा का पूरा पागल है। गाइस आप देख रहे हो इसने हमारा पूरा घर ही गंदा कर दिया। भाई तुझे बोला है ना सुबह सुबह तू बाहर जाया कर घूमने और वहां पोटी करके आया कर। अबे भाई साहब कल तुम दोनों मुझे ले जाते नहीं हो, इसलिए मैंने यहीं कर दी। अबे यार सिंचन मैंने तुझे कहा था ना चोप को जैसे ही तू उठे उसके बाद इसे बाहर घुमाने ले जाया कर। अरे फिंगिन भैया मैं क्या करूं, मैं आज उठ ही नहीं पाया था यार, और मेरी कार सही करने लग गया था मैं। अबे सिंचन के बच्चे और चोप ये देखो हमारे घर के बाहर क्या चीज है। अरे क्या हो गया यार। अबे सिंचन इतना बड़ा ट्रक कहाँ से आ गया भाई? भाई यार पता नहीं ये ट्रक कौन लगा के चला गया यहाँ पे, उसको यही जगह मिली थी। एक तो हमारा घर पूरा गंदा कर दिया इस चोप के बच्चे ने, और उसके बाद अब ये ट्रक भी यहाँ आ गया। गाइस इसे हटाना पड़ेगा, इसका मालिक कौन है? अरे किसका ट्रक है ये भाई, कोई दिख ही नहीं रहा है मुझे तो। अरे चलो चलो जल्दी चलता हूँ फ्रैंकलिन के पास, पक्का वो मेरा काम कर देगा। आज तो मजे ही आ जाएगा अगर उसने मेरा काम कर दिया। अरे फिंगिन भैया देखो ये कैसी कह रही है यार। अबे हाँ सिंचन ये तो लैम्बोर्गिनी है भाई, ये तो बेनी है यार। बेनी यहाँ क्या कर रहा है और इसके पास इतनी ज्यादा महंगी कार कहाँ से आ गई? अरे सिंचन और फ्रैंकलिन कैसे हो तुम लोग? अरे बेनी भैया मैं तो बढ़िया हूँ यार, आप बताओ। अरे हाँ हाँ मैं भी बढ़िया हूँ। अबे यार बेनी के बच्चे तेरे पास इतनी महंगी कार कहाँ से आ गई और तेरे कपड़े तो बहुत ही नए नए लग रहे हैं, तेरे पास पैसे कहाँ से आ गए भाई? अबे वो सब छोड़ो, मेरे पास तुम लोगों के लिए एक काम है। अब मैं बहुत अमीर हो चुका हूँ और ये जो तुम्हारे घर के बाहर ट्रक है ये भी मेरा ही है। अरे ये ट्रक आपका है, हम सोच रहे थे पता नहीं कौन हमारे घर के बाहर लगा के चला गया यार, यहाँ से इसे हटा दो ना। अरे हाँ मैं इसीलिए तो यहाँ पे आया हूँ, मेरा एक काम है, अगर तुम लोग उसे करोगे तो मैं तुम्हें बहुत सारे पैसे दूंगा। अरे फिंगिन भैया हम लोगों को इसका काम कर देना चाहिए, हो सकता है हमें बहुत सारे पैसे मिल जाए यार। हाँ सिंचन तू सही कह रहा है, लेकिन यार ये बेनी के पास इतने पैसे और ये लैम्बोर्गिनी कहाँ से आ गई, मैं तो अभी भी यही सोच रहा हूँ। अब भाई साहब कल हमें क्या करना, हमें काम करना है और हमें पैसे मिलेंगे। अरे हाँ चुप यार तूने बात तो सही कही है। अब फ्रैंकलिन सुन मेरा काम क्या है, तुझे ये जो ट्रक दिख रहा है ना, तुझे इसको एक लोकेशन पे ले जाना होगा, इसके अंदर तुझे लोकेशन मिल जाएगी, वहां पे कुछ लोग मिलेंगे, उन्हें ये ट्रक दे के आ जाना, बस इतना सा काम है। और ये पैसे रख। अबे इतने सारे पैसे, बाप रे मैंने इतने पैसे कभी नहीं देखे।
अरे हाँ मैंने भी इतने पैसे नहीं देखे। अरे यार बेनी भैया कोई गलत काम तो नहीं करवा रहे हो आप हमसे यार, इतने सारे पैसे वो भी इस छोटे से काम के लिए। अरे सिंचन कोई गलत काम नहीं है, ये ट्रक बहुत ही महंगा है इसलिए मैंने तुम्हें इतने पैसे दिए हैं, इसे तुम सेफली ले जाना। और वैसे भी अब मेरे पास बहुत पैसे हैं इसलिए मैंने तुमको इतने पैसे दे दिए, जाओ ऐश करो। अच्छा ठीक है बेनी, हम तुम्हारा काम कर देंगे। अच्छा ठीक है फिर मैं भी चलता हूँ यहाँ से, अब तो मजा आ जाएगा, ये लोग मेरा काम कर देंगे, मैं और अमीर हो जाऊंगा। चलो यहाँ से लेके चलता हूँ मेरी इस लैम्बोर्गिनी को, मजा ही आ गया आज तो यार। गाइजर आज तो हम लोगों को बहुत सारे पैसे मिल गए। अरे हाँ फिंगिन भैया आप इनको घर में रख के आ जाओ यार। हाँ सिंचन मैं इस बैग को घर में रख देता हूँ, वैसे भी इसे किसी ने देख लिया तो चुरा लेगा। चलो फाइनली मैंने उस बैग को तो घर में रख दिया, लेकिन यार मुझे समझ नहीं आ रहा है बेनी ने हमें इतने पैसे दिए इस छोटे से काम के लिए। अबे भाई साहब कल में मुझे तो लगता है कोई गड़बड़ है यार। अबे चुप तू यही रुकना, हम दोनों आते हैं सिंचन और मैं इस ट्रक को छोड़ करके। अब भाई साहब कल मैं भी तेरे साथ चलूंगा, कोई गड़बड़ हुई तो। अबे यार कोई गड़बड़ नहीं होगी, हम लोग देख लेंगे। अब भाई साहब तुम दोनों अपना ध्यान नहीं रखते हो, मैं चलूंगा तुम लोगों के साथ। अच्छा ठीक है भाई, तुझे अगर आना है तो आजा, बैठ जा तू भी, लेकिन कहाँ बैठेगा, इसमें जगह ही नहीं है। अब भाई साहब मैं ऊपर बैठ जाऊंगा, चिंता क्यों करता है। अच्छा ठीक है भाई ऊपर बैठ जा। अरे फिंगिन भैया यार मुझे तो अभी भी समझ नहीं आ रहा है आखिर इस ट्रक के अंदर ऐसा क्या है जो बेनी भैया ने हमें इतने पैसे दिए यार। हाँ सिंचन मुझे भी समझ नहीं आ रहा है। गाइस सर आप लोग पहले तो हमें सपोर्ट करते हो ना, तो इस वीडियो को लाइक कर दो यार और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और अगर आप भी जानना चाहते हो इस ट्रक के अंदर ऐसा क्या है जो बेनी ने हमें इतने पैसे दिए हैं, तो यार जल्दी से कमेंट करके बताओ। अरे हाँ गाइस यार जल्दी बोलो। अब भाई साहब कल में तुम लोगों ने एक चीज नोटिस की, हम लोगों के पीछे थ्री स्टार की पुलिस पड़ी है। भाई साहब देख रहा है तू? अरे हाँ फिंगिन भैया देखो यार। अरे बाप रे गाइस यार हमारे सामने तो बहुत सारी पुलिस है और हमारे पीछे भी बहुत सारी पुलिस है। सिंचन और चोप तुम सही कह रहे हो यार। गाइस मुझे तो समझ नहीं आ रहा है आखिर इतनी पुलिस हमारे पीछे क्यों पड़ी है। अरे रुको रुको, अबे यार ये तो हमें रुकने को भी बोल रहे हैं। गाइस मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है आखिर क्या हो रहा है। लगता है इस बेनी के बच्चे ने हम लोगों को किसी गलत काम में फंसा दिया है। अरे हाँ फिंगिन भैया ये तो हमें जेल में डाल देंगे यार अब। हाँ सिंचन भाई कितनी स्पीड में चला रहे हैं ये लोग। अबे भाई मैंने गाड़ी ठोक दी, मुझे यहाँ से निकालना होगा इसे। अरे जल्दी से इस ट्रक को भगाओ ना आप यार, हमें पुलिस ने पकड़ा तो जेल में डाल देंगे यार। हाँ सिंचन मैं निकाल रहा हूँ इस ट्रक को यहाँ से। गाइस यार पुलिस सच में बहुत सारी लगी हुई है हमारे पीछे, हम लोगों को यहाँ से निकलना होगा। सिंचन यार लगता है पुलिस पीछे रह गई, मुझे यहाँ से इस ट्रक को दूसरी जगह ले जाना होगा। अगर मैं रोड पे ले गया ना तो ये यहाँ से हमें पकड़ सकते हैं। अरे हाँ चलो चलो नीचे लेके चलो यार। अबे यार मुझे अभी तक समझ नहीं आ रहा है आखिर इस ट्रक में ऐसा क्या है जो उस बेनी के बच्चे ने इतने पैसे दिए हमें, और उसके साथ साथ पुलिस भी हमारे पीछे लगी हुई है। अरे हाँ फिंगिन भैया यार जल्दी उतरो, देखते हैं इस ट्रक में क्या है यार। हाँ सिंचन चल देखते हैं। अबे भाई साहब कल में मुझे तो लगता है इसके अंदर बॉम्ब है। अबे चोप के बच्चे चुप हो जा, कुछ भी बोलता है भाई, क्यों डरा रहा है हम लोगों को। अरे फिंगिन भैया आप इस ट्रक को खोलने की कोशिश करो ना यार। हाँ भाई मैं खोलने की कोशिश करता हूँ। ये ले गाइस ये तो खुल ही नहीं रहा है भाई, एकदम मजबूत बंद है ये तो।
अरे फिंगन भैया हथौड़ी से ठोको यार। अबे ले भाई हथौड़े से भी मार रहा हूँ भाई, ये तो टूटता ही नहीं है। गाइस मुझे कुछ और आइडिया लगाना होगा। अब भाई सब कल वेल्डिंग मशीन है ना तेरे पास, उससे कटर से काट दे इसको। अबे हाँ चोप के बच्चे, ये आइडिया पहले नहीं दे सकता था, मैं इसी से काट लेता हूँ। वैसे भी गाइस यार इससे ये जरूर खुल जाएगा, मैं पूरी कोशिश करता हूँ। अरे मुझे तो बहुत डर लग रहा है। अबे सिंचन देखिए खुल गया। गाइस यार चलो देखते हैं इसमें क्या है। अबे ये तो पूरा का पूरा खाली है। गाइस यार मुझे समझ नहीं आ रहा है आखिर इस खाली ट्रक के लिए हमें इतने पैसे मिले हैं और यार हमारे पीछे इतनी सारी पुलिस लगी हुई है। अरे हाँ फिंगन भैया मुझे भी समझ नहीं आ रही है यार। अबे इसमें तो कुछ भी नहीं है, एकदम खाली डब्बा है ये तो। अब भाई सब कल मुझे तो कुछ गड़बड़ लगता है, लगता है इस ट्रक के अंदर बॉम्ब है। अरे फिंगन भैया देखो यार हमारे पास में पुलिस आ रही है। अबे सिंचन और चोप तुम लोग चुपचाप खड़े रहना, अब हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते, भाग भी नहीं सकते, उनके पास गन है यार। अरे तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो, चलो जल्दी से हाथ ऊंचे करो। अरे हाँ सर करते हैं करते हैं, हमारे पास तो ये गलती से आ गया था ट्रक, इसलिए हम इसे लेके जा रहे थे कहीं पे। अच्छा कहीं पे लेके जा रहे थे, हमें बेवकूफ समझा है क्या, जल्दी बताओ इस ट्रक में क्या है। अरे सर इसमें कुछ भी नहीं है, आप देखो ना खाली पड़ा है पूरा का पूरा। अच्छा एक काम करो तुम लोग यहाँ से जल्दी से भाग जाओ, नहीं तो मैं अभी तुम्हें जेल में डाल दूंगा। अरे फिंगन भैया ये हमें भागने को क्यों कह रहे हैं यार। अबे सिंचन मुझे भी समझ नहीं आ रहा है, लेकिन हमें यहाँ से भाग जाना चाहिए, नहीं तो इसने हमें जेल में डाल दिया तो प्रॉब्लम हो जाएगी। अब हाँ भाई सब कल तूने सही कहा, चलो यहाँ से भागते हैं। अबे सिंचन और चोप जल्दी चलो। अरे जल्दी भागो। अबे यार सिंचन और चोप चलो यहाँ से चलते हैं हम लोग, अब यहाँ दिख मत जाना। अरे हाँ सर नहीं दिखेंगे हम लोग, चल यार सिंचन और चोप जल्दी आ जाओ। अबे मुझे तो समझ नहीं आ रहा है आखिर उन्होंने हमें वहां से भगा क्यों दिया, उस ट्रक में कुछ तो गड़बड़ है। अरे हाँ फिंगन भी यार सिंचन मुझे चेक करना पड़ेगा। एक काम करते हैं हम लोग यहाँ से छुप के देखते हैं आखिर उस ट्रक में क्या गड़बड़ है जो ये लोग इतने ज्यादा उसके पीछे पड़े हुए हैं। अरे हाँ देखो देखो गाइस यार चलो देखते हैं आखिर वहां क्या है। अरे अच्छा हुआ मैंने उन लोगों को भगा दिया। अब हम लोग एक काम करते हैं, हमारे ऑफिसर्स को पता नहीं चलेगा और इस ट्रक को हम रख लेते हैं, इसमें बहुत ही महंगी चीज है। अरे लेकिन क्या है, मुझे तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है इसमें। अरे इसमें बहुत ही महंगी चीज है, इसमें एक बटन है वो दबाता हूँ मैं, उसके बाद वो चीज दिखेगी। अच्छा ऐसा क्या है, चलो दिखाओ जरा मुझे। अरे ये देख इसमें एक जादुई चीज है। अरे मुझे तो कुछ भी नहीं दिख रहा है। अरे इधर दौड़ के आना तब दिखेगा, ये देख। अरे ये क्या हो रहा है, अरे इसमें तो कुछ निकला। अरे ये छोटी सी बाइक है इसमें तो। अरे हाँ यही तो जादुई चीज है। अरे इसमें क्या है, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है आखिर ये कैसी बाइक है। अरे ये जादुई बाइक है, हम इसको जो बोलेंगे ये वो बन जाएगी। अरे ऐसा थोड़ी ना हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं होगा, मुझे तो भरोसा नहीं हो रहा है तुम्हारी बातों पे। अरे देख अभी मैं इसे चला के बताता हूँ। अरे ये तो बच्चों का खिलौना लग रहा है मुझे। चलो यहाँ टाइम वेस्ट करने से अच्छा हम लोग काम धंधा करते हैं। अरे तूने मुझे ठोक दिया। अरे अभी बताता हूँ, देख इधर, मैं कुछ भी बोलूंगा इसे वो बन जाएगी। बता क्या बनाऊं इसे। अच्छा ऐसा है तो लैम्बोर्गिनी बना के दिखाओ इसे। ठीक है लैम्बोर्गिनी बन जा, ये देख बन गई। अरे हाँ तुम तो सही कह रहे थे, ये तो सच में जादुई बाइक है यार, देखो ये तो कार बन गई। अरे हाँ इसीलिए तो इसके पीछे सब पड़े हैं, हम लोग इसे लेके चले जाते हैं और अमीर बन जाएंगे, हमारे ऑफिसर्स को भी पता नहीं चलेगा और हमें पुलिस की जॉब भी नहीं करनी पड़ेगी। चल इसे लेके चलते हैं हम लोग। अरे भाई सिंचन और चोप तुम लोगों ने देखा वहां पे क्या हुआ? अरे हाँ फिंगन हमने देखा वो जो बाइक थी वो तो जादुई थी यार, उसके अंदर ही थी वो, हम लोगों को नहीं दिखी। अब भाई साहब हम लोगों को वो ले लेनी चाहिए उन लोगों से। हाँ यार चुप, तूने सही कहा, मैं दौड़ के जाता हूँ और इन लोगों को ठिकाने लगाता हूँ। अबे उनके पास गन है, ये ले तेरी तो। अरे तूने मुझे मारा, अरे ये ले तेरी तो, तू भी खा। अरे रुक जा, गन से शूट करता हूँ। अबे तू मुझे शूट करेगा, ये ले। गाइस इन लोगों को पुलिस में पता नहीं किसने ले लिया था। चलो मैं इन दोनों की पिटाई करता हूँ, ये ले तेरी तो। आओ बहुत जोर से लगी। अबे लगने के लिए तो मारा मैंने। चल यार सिंचन और सब जल्दी से इस गाड़ी में बैठो और हम लोग यहाँ से निकलते हैं। अब भाई सब कल मैं तो ऊपर ही बैठ गया, जल्दी निकाल। अरे विंगन में धीरे चलाओ, कैसे चला रहे हो यार आप गाड़ी? अबे ऐसे ही चलानी पड़ेगी जब तो हम लोग यहाँ से बच के निकल पाएंगे। गाइस यार फाइनली हम लोग वहां से बच के तो आ ही गए हैं, लेकिन यार हो सकता है पुलिस हमारे पीछे पड़ जाए। अरे फिंगन भैया मुझे तो ऐसा लगता है यार पुलिस अब हमारे पीछे नहीं आएगी। हाँ सिंचन तूने सही कहा ये तो, क्योंकि वैसे भी अब ये गाड़ी तो बदल चुकी है, अब किसी को पहचान में भी नहीं आएगी ये। वैसे गाइस मैं सोच रहा हूँ कि इस गाड़ी को हम ही रख लेते हैं। अरे भाई सब कलवे, लेकिन बेनी हम लोगों को आकर के पकड़ लेगा और उसकी गाड़ी ले लेगा। अबे चोप यार तू चिंता मत कर, मेरे पास एक आइडिया है। हम लोग उसी जगह चलते हैं जहाँ पे बेनी ने हमें इस गाड़ी को देने को कहा था। हम लोग वहां चलते हैं और वहां पर जो भी लोग होंगे उन लोगों को खत्म कर देंगे, उसके बाद इस गाड़ी को हम रख लेंगे। अरे हाँ फिंगन भैया ये तो मस्त आइडिया है, चलो चलो जल्दी चलो। वैसे भी वो सभी बुरे लोग होंगे और गलत लोगों के हाथों में ये गाड़ी नहीं पड़नी चाहिए यार। अबे सिंचन हम लोग पहुंच भी गए, यही वो लोकेशन है जहाँ पे हम लोगों को ये गाड़ी देनी है। चल हम लोग देखते हैं। अबे यहाँ तो मुझे कुछ माफिया दिखाई दे रहे हैं। अरे हाँ फिंगन भैया यार। अरे तुम फ्रैंकलिन हो क्या? बेनी ने तुम्हें भेजा है ना, गाड़ी लेकर के आ गए तुम? अरे हाँ हम लोग गाड़ी लेकर के तो आ गए हैं, लेकिन वो गाड़ी तुम लोगों को हम नहीं देंगे। अरे फिंगन भैया यहाँ पे कितने पैसे हैं देखो यार। अच्छा तुम लोग वो गाड़ी हमें नहीं दोगे, क्यों मजाक कर रहे हो? <laughs> वो गाड़ी तो हम तुमसे लेके रहेंगे। अरे हाँ बॉस, इसको लगता है ये गाड़ी हमें नहीं देगा। अरे मुझे लगता नहीं है, मैं सही कह रहा हूँ। ये लो तुम्हारी तो। अरे बहुत जोर से मारा, ये ले तेरी तो, टकले तेरा सर फोड़ता हूँ। आई मेरा टकला फोड़ दिया। अबे ले तेरी मास्क वाले। गाइस मैंने इन सबको तो ठिकाने लगा दिया। सिंचन और चोप चलो हम लोग यहाँ से जल्दी से निकलते हैं इस गाड़ी को लेके। अरे हाँ चलो चलो। तो गाइजर हम लोग उस जगह से आ गए उन सारे माफियाओं को ठिकाने लगा करके। अब बेनी हम लोगों से वो गाड़ी नहीं मांगेगा क्योंकि उसे लगेगा वो गाड़ी हमने वहां पे दे दी है। अरे हाँ चलो चलो फिंगन भैया जल्दी चलो। तो गाइस हम लोग फाइनली घर पहुंच गए और आप लोग देख सकते हो ये रही वो गाड़ी, इसको हमने छोटी सी बाइक में बदल लिया है। अरे हाँ ये तो बहुत ही क्यूट लग रही है यार। अरे फिंगन भैया एक बार मैजिक करके दिखाओ ना। अबे भाई साहब तू भी इसे एक अच्छी सी सुपर गोल्ड कार बना दे यार। अबे हाँ चोप रुक जा बनाता हूँ। मैं सोचता हूँ कि ये एक गोल्ड सुपर कार बन जाए और मैं इसे टच करता हूँ, ये देख। अरे भाई ये तो सुपर गोल्ड कार बन गई, देखो यार कितनी खतरनाक लग रही है। हाँ सिंचन ये तो सच में बहुत ही ज्यादा औसम लग रही है। गाइस यार मैंने ऐसी सुपर कार कभी नहीं देखी। अरे सुपर नहीं सुपर डुपर गोल्ड कार है यार ये तो। गाइस यार इसी बात पे वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो यार। हाँ गाइस यार सभी के सभी कर दो। और यार आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो प्यारा सा कमेंट भी कर दो। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। और यार इस वीडियो का नेक्स्ट पार्ट देखना चाहते हो तो कमेंट में नेक्स्ट पार्ट लिख देना। अरे हाँ गाइस लिख दो लिख दो। और इस गाड़ी से हम क्या क्या बनाए जल्दी कमेंट करके बताओ।